यह आनि मर्म का स्थान है से जनुं मर्म का स्थान है इन दोनों में स्टेटिक प्रेशर पॉinku, tokenिक से ज़र क्लोकिफ और एंटिक्लोकफ थान्य करने है इस देखे दोस्तों सूछा XC typ के तयार होचिई है तो दोस्तों इस ताइब से इस्टीम करते रहना है देखिए देरे-देरे स्वेटिंग हो रही है नमस्कार दोस्तों मैं डॉक्टर में भारती शुशुत आयर्वी दर्शन में एक बार फिट से आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं दोस्तों आज गुटनों के दर्द से प्रिसान सभी रोग्यों के लिए लेकर आया हूं बहुती सरल और एफेक्टिव ट्रीटमेंट तो अगर आपके भी घुटनों में ग्रेसिंग कमजोर हो चुकी है फ्रिक्सन बहुत जादा हो रही है घर्षन के कारण जो है दर्द काफी बढ़ रहा है तो दोस्तों ये वी दोस्तों अगर आप भी घुटने के दर्द से प्रेसान हो और आपकी घुटने की जो है ग्रीसिंग खतम हो चुकी है चलने फिरने में गुटनों में काफी दर्द रहता है ये साइड वाली काटिले जो है काफी दर्द हो रहा है इसमें तो आपके लिए बहुती सरल और चलता रहा हूं और कैसे कैसे करवा रहा हूं ट्रीट्मेंट स्टाफ यह बाइस्टेप सीकिए और रूका लेने की आपको ज़रतनी पड़ेगी तो चलिए सबसे पहले देखें यह आणी मरम का स्थान है इसे भी दोस्तों 21 वार 21 के तीन सैट से दवाना है इसे 21 वार दवाना है लगवक्त दो तीन चार पांट शे साथ आठ नो दस ऐसे करके 21 वार दवाना है इसे और फिर क्लॉक्वाइज तिल के तेल से तिल का तेल अगर आपके पास नहीं है तो सुद्व सर्सों के तेल से भी अभ्यान कर सकते हो गुटने में दोस्तों रांडेड मसाज होती है कभी भी क्लॉक्वाइज और एंटिक्लॉक्वाइज जो है मसाज करनी है अब देखें दोस्तों यह जो आणी मर्म का अस्थान है इसमें लगवग 21-21 के 3 सेट होगे अब नीचे जानो मर्म का अस्थान जो है अब नीचे यह जो जानो मर्म का अस्थान है यहां पर भी लगवग 21-21 के इस टाइप से प्रेशर देना है और फिर से क्लॉक्वाइज और एंटी क्लॉक्वाइज फिर से यह वाला प्रोसेजर जारी रखना है अब देखिए दोस्तों यह तो प्रेसर पॉइंट टेक्निक की बात होगी अब इससे आगे का जो ट्रीटमेंट होगा वह बहुत ज़्यदा इफेक्टिव है अभी यह जो अभ्यंग है हमारा अभ्यंग कर्म है पुरा हो चुका है हमने आणी मर्म के अस्तान पर और जानू मर्म के अस्तान पर दोनों जोगव एकीस सके तीन सेट कर दिये हैं अब इसके बात जो है इस्टीम लगाएंगे गुटने का दर्द जो है दिरे-दिरे क्योर होने लगेगा गश्तोबी यह हमारे पास च्पाइप और यह पंकलार श्क्यां पर बना रहे जाती है मैं नहीं बात बतो चुका हूं कई ुलोगी जूहें इसका खा्यक्ण बौझा चुके पंकलार इस्तिम कैसे बनाए जाती है हमारे चैनल उलocyपर ओड़ी पड़ी किया आ आप इस कि दिए देखेंज दोस्कों इसे इंगर Đोट परके तयार हो चुपी है आज आज बाइसाँ है अब इसको जो है पर्टिकुलर एरिया पर जांपर पेंगौरव पर कैसे प्लाइब करना है वो मैं दिखाऊंगा भुटने के दर्व से अगर आप परिशान हो अभ्यंग करो आनि मर्म जानों मर्म को दबाओ यह चीज जान लीजिए भुटनों के दर्व में आपको पेंकलर लेने की जरुत नहीं पड़ेगी इस पेंकलर इस्टीम के माज़न से सब ठीक हो जाए तो दोस्तों यह अभी भुटने में हमने अभ्यंग कर्म पूरा कर दिया है अभी जो पेंकलर इस्टीम है इसको कैसे कि दोस्तों इस टाइप से यह अपलाई होगी दिरी दिरी जो मेडिकेटेड ओयल हमने अपलाई करावा है वह इसकिन के अंदर एब्जॉर्ब होने लगेगा और वहां पे जो दर्द है उससे रहात दिलाएगा और दोस्तों मैं पहले भी बता चुका हूँ यह जो पेंकलर इसमें काइनेटिक एनरजी होती है जो इसकिन के अंदर जाती है और वहां पे बिक्रित वात को जो है सप्रेस करती है और घुटने के दर्द में तुरंत आराम दिलाती है बहुत रामार तरीका है दोस्तों तो दोस्तों दिरे-दिरे जो है इस टीम जब अच्छे से हो तो दोस्तों इस टाइब से ved Elon करते रहना ऩरी देले सूरहाट हो रहीए तो दोस्तों धेख्यावी शुदंग हो हो चुका है पसेना दिरे जरी दिरे आना शुरू हो गिया है अब हमें स्वेदन कर्म जो है पूरा कर लेना चींट खतं में चाहिए अभी यह जो इस पर्टिकुलर प्लेस की जो है जगड़ाहट दर्द और जो काटिलेज में जो यहां पे साइडों में बहुत ज्यादा दर्द होना शुरू हो गया था वो देरे-दरे से पार्ट्स होते हैं जो काफी सेंसिटिव होते हैं और चोटी सी भी आगात या चोट लगने से उनमें मिर्तु या फिर विगलांगता आ जाती है पर लेकिन आयर्वेज पंच कम्च किस्ता के माधिन से जो है उन एरिया को तार्गेट किया जाता है और एक सेटिक प्रेसर प पें नर्वस सिस्टम पें इन सब पेंस में जो है राहत में जाती है तो चलिए मिलते हैं आपको इसी टाइप के और इंफर्मेटिव वीडियो के साथ तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए आयर्वेद को अपनाईए जीवन को अपनाईए नमस्कार